तो अब ओडिनेंस पास कर दिये गया है लेकिन ओडिनेंस के विरोध में अकाली दल खुल कर सामने आ गया है तो इस सब के बीच में सवाल बड़ा यही बना हुआ है कि क्या आखिरकार अकाली दल और बीजेपी का गठमंदन रहेगा या फिर तूट जाएगा क्या 2022 की विधा होगा कि NDA के साथ रहना है या फिर नहीं अकाली बीजेपी का गठमंदन तूट सकता है या आगे चलेगा या फिर नहीं दोहजार बाई के चुनाव में यह जो नाखोन और मास का रिष्टा कहा जाने वाला गठमंदन वो साथ में रहेगा या फिर तूट जाएगा इस पर आपको बता देख कि जुखबीर बादल की ओर से भी कोर कमेटी की बैठर की गई है तो अकाली दल में समय चर्चाओं का दौर वो लगातार तेज होता जा रहा है और चर्चाओं इसी बात की है कि आखिवका भविश्य में क्या होगा क्या एंडिये के साथ मिलकर चला जाए क्या 2022 में 50-50% की रण निती होगी क्योंकि लगातार बीजेपी की ओर से कहा जा रहा है कि पुराने फॉर्मुले पर वो नहीं लडेंगे अब उनको भी बराबर की सीटे चाहिए तो इसलिए ये सबसे बड़ा सवाल है कि क्या 2022 में अकाली दल के साथ बीजेपी होगी या फ अगले पंचार दिना विच सनु कार्डर तो फीड़बैक आ जाएगा उधे बाद साधी कोर कमिटी की मीटीं होएगी तो फिर इसी फैसला लवांगे अगर कार्डर दी फीड़बैक आंदी है कि इकल्या चोन लड़नी है एंड ये दा हिस्सा नहीं लेना 2000 भाई देवेच साधी डिमोक्रेटिक पार्टी है कार्डर बेस पार्टी है जो फीड़बैक आएगा सी ओ यू करांदे एक मेरी काल बलविंदर सिंग पुंदर हो रहां दे नालवी गालबात हो रही इसी हो कहरे सी एक वाजपाई दोर सिगा वाजपाई दोर देवेची जोदो भी कोई फ अच उसनों मिस कर रहे है और उन जेटली नों मिस कर रहे है ए जद्धी बीजेपी नों एपसलूट मज़ूरिटी मिल गई है एक किसी सहयोगी दी परवानी कर दे तुसी देखिया पहले शिव सेना दी की दुरदुशा बनाई हुनकाली दल दी एक एक करके सारे इना नों पिटल इना दे नाल जड़े अलाइस सी कियो सिर्फ शिव सेना त्या अकाली दल सी अफसोस नाल दोनों छट गए ने अकाली दल छट गए नहीं सरकार तो बार आ गए ने दूजा फैसला सी हफते विच ले लवांगे कैन दपा कि तुसी डिमोक्राटिक तरीके नाल जे अल करा रही हैं ने किसाना मैंनों भी एगल समझ नहीं आई मैं भी आज पार्लिमेंट विच आई किया है कि जे तुसी इनों सेलेक्ट कमिटी विच पेंजदे होगे ते केड़ी आफ़त आ जाएगी दो मीने विच फैसला हो जाएगा एक चंगा सी कानून बनावांगे ओक कान किसान भी वेलकम करेगा पर सरकार इतनी जल्दी विच है उस दा मैंनों कोई मैंनी कह सकता क्यूं कर रही है लेकिन इदेनाल सरकार अपना नुकसान जरूर कर रही है तो लगता है कि जेड़ा एक बहुमत दा आंक्राव है जे सरीकेनल मोधी हवा अमेशा हवा जल्दी है ओ तो बहुमत दे आंक्रे करके कमांड भी नजर आंदा है कि सेयोगी दलांदी पोच्छेनी जो तुसी दासरे हो कि वाजपाई साफ वेले भी एक टच हुंदा सी हो टच नहीं है कि ओ कमांड दा तौनों नजर आ रहे है लेकिन एक गल मैं जुरूर कमांगा हवा चलांदे भ इच भी कमांड आजवे फिर वोटां पहनी अब बंद हो जान दिया है इंदरा गंदी नलवी आई होया राजीव गंदी नलवी आई होया तो मैं आशा करना लोकांदी अवाज सुनी जाएगी किसांदी अवाज सुनी जाएगी तो हुन भी सरकार किसी ना किसी राई इस ज होगा इस पर यह बड़ा सवाल बड़ा हुआ है तो नरेश कुज्राल की और से साफ़तोर पर कहा गया है कि एक हफते में फैसला लिया जा सकता है तो वहीं हंगामे के बीच लोकसभा के बाद राज्यसमा में में बिल को पारित कर दिया गया है तो अब अकाली दल की और से रा राज्यसमा में फक्रण की गई है और राज्यसमा में पारित किया जाता है तो इसके बाद राश्टोपती की और से उस पर हस्ताक्षर किये जाने होते हैं उसके बाद उसको लागू करने की प्रक्रिया शुरू होती है लेकिन क्योंकि अब राश्टोपती के बाद बिल पहुंच चुका है तो इसे लिए अकाली दल की और से अब राश्च्ट पती से अपील की गई है कि उन बिलों पर हस्ताक्षर ना किये जाएं तो हर्चरन बैंस हमारे साथ अकाली दल के सीनियर रेता है फोन लाइन पर जुड़ गए हैं तो हर्चरन जी विरोध तो हाला कि अकाली दल की और से किया जा रहा था लेकिन इस विरोध का केंदर सरकार पर तो कोई नजर असर जो होता वो नहीं आया है तो अब राश्ट पती से अपील की गई है क्या लगता है कि वहाँ पर कोई पुकार सुनी जाएगी प्रावधान में एक प्रावधान है कि जब कोई भी ऐसी कॉंट्रोवर्शल इशू होता है तो राश्ट पती जी को यह अदिकार जिया गया है कि वह किसी भी बिल को अप्रूब करने से मना करते और पार्लिमेंट को एक बार फिर इसके उपर किचार करने के लिए भी और वो प्रावधान ऐसे ही इसूद के लिए है जब कोई देश में ऐसी कोई बात आ जाए जिसमें देश एक तरफ हो और सरकाब इसी तरफ हो नहीं जो है तो एक बार फिर दोबार भी जाए दो ही अपने आप में बहुत बड़ा सब्राइब तो वो किशानों में मंदी मदूरों में अंडरी में पेलिट के साथ खड़े हैं हरचंपेश जी जितनी कोशिश की जारी है उतने ही आनन फानन में केंद्र सरकार बीज़पी के सरकार लगा तर इन ओडिनंसों को लागू करने के कोशिश कर रहे क्या लगता है क्योंकि पहले ही जो विरोद हो रहा था हो उसका असर बीज़अपी पर नजर नहीं आरहा था क्योंकि उनके पास पूनि भॉह मत था तो इसलिए वरोद को नोच अनम Daaz किया क्या लगता मुझे पूरी अम्दीद है कि राष्ट्रपदी इस सरकार को तो उसके गाइड काइड होते हैं तो उसके गाइड को गाइड करेंगे कि जो देश चाहता है वो करो और जो अपनी मजॉर्टी के उपर यह नहीं तो उसी को उसी से बच्चे के लिए यह प्रोविजिन की जई है जी हर्चरन बैंस ची शुक्री आफिल्हाल यूजिटीन से बातचीत करने के लिए तो अकार जैसा कि आपने बोला और वोटिंग करवाने की मांगी लेकिन फिर भी ध्वनी मत से और उस समय यह भी नहीं पता चल रहा किसने हाँ किसने नहाँ कहा सिर्फ स्पीकर साथ जो है वो सिर्फ देखकर पढ़कर बिलको पास कर रहे थे तो जब सांसत जो है वो पारलिमेंट में प्रशन नहीं पूछ सकते पीम केर फंड का कोई हिसाब नहीं मांग सकते और जहां पे इनका अल्प मत है वहां पर बोटिंग भी नहीं कर सकते तो फिर यह टाटा वालों को 890 क पारलिमेंट की बिल्डिंग बनाने का जो ठेका दिया है वो किस बात के लिए बनेगी किस काम के लिए बनेगी अगर बोली नहीं सकते सवाली नहीं पूछ सकते वोटी नहीं कर सकते तो पारलिमेंट नहीं बनाने का क्या फाइदा क्यों देश के लोगों की मेहनत की कमाई क कि आपको लगता है जिस तरीके से विपक्ष ने हंगामा किया माइक तोड़ा रूल बुक दिखाना वो सीट से भी दिखाना चाहते थे लेकिन वो सुने नहीं रहे थे किसी की नहीं जी तो अब क्या करें वोट नहीं कर सकते प्रशन नहीं पूछ सकते बेल में नहीं आ सकते तो इस ड्रामे की क्या जरूरत थी ये भी ऑनलाइनी पास कर लेते ओडिनेस लाने की जरूरत क्या थी खेती के पूरे देश के किसान जो हैं वो सडकों पर हैं उनकी अब मैं आपके जरिये अब ये बिल जाएगा महामाहिम राष्टपती ज आप भारत के पहले नागरिक हैं कृपया देश के लोगों की किसानों की क्रोडों किसानों की भावनाओं को देखते हुए उनकी मौत के वरंट पर आप दस्तकत मत कीजिए प्लीज पहले भी उठाया था अब भी उठाएंगे लोगसभा में हम कहेंगे कि अब तो राष्टपती जी के पास दिल जाएगा राष्टपती से आगरे कर रहे हैं महामहिम प्लीज क्रोडों लोगों की खेती के साथ जुड़े हुए चाहे किसान है चाहे वो आरतिये हैं चाहे प देखे पहले ही चोटा है अभी 18 दिन का था अब छोटी पारटी हैं जैसे आमानी पार्टी है हमको तो पहली एक मिंट दो मिंट बड़ी मुश्कल से बोलने देते हैं अगर बिल ही ऐसे ऐसे पास कराने थे पास कराने थे हाँ जी जी हो गया हो गया हाँ वह वहां हो की खी तो इस सब इस चैशन का भी क्या फैदा हुआ इतने दिन भी फिर क्राब कर रहे हैं सीधे भोल दिया करो कि जी बिलपास हो गया ए अन्डेकलियर्ड एमर्जेंसी है पामाद्मी पार्टी के सांसर्थ भगवांतमान की और से कहा गया कि यह जो ओर्डिनेंस हैं वो किसानों की मौत के वारंट है और इसी लिए हम राष्ट्रोपती से अपील करेंगे इनकी मौत के वारंट पर हस्ताक्षर ना किये जाएं तो इसके लिए जहां एक और अकाली दल की और से अपील की गई है राष्ट्रोपती के तो अब आमाद्मी पार्टी का कहना है कि वो भी राष्ट्रोपती के पास जाएंगे उनसे गोहार लगाएंगे कि करोडों किसानों की जिंदगी बरबाद ना करें इन ओर्डिनंसों पर पुनविचार किया जाए इने किंसल किया जाए तो बात करते हैं करोना महामारी की जिसने पूरी तरह से हर किसी के जीवन को रुजगार को अस्तिववस्त करकर रख दिया है तो इसी तरह